HELLO AND WELCOME FRIEND, मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं Helpfull Rasta यूट्यूब चैनल। दोस्तों, senior citizen discount को लेकर के एक बार फिर चर्चा शुरू हो गई है। क्या चर्चा हो रही है इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा और कुछ नई जानकारी मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, पहले आपको एक अपडेट और दे देता हूँ। यहाँ पर पांचवी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की बात हो रही है। पांचवी Vande Bharat express train media reports की अगर माने तो 10 नवंबर 2022 यानी कि नेक्स्ट मंथ में बेंगलुरु और मैसूर रूट पर चलने वाली है। यहां पर आप अपडेट देख सकते हैं, बेंगलुरु और मैसूर रूट पर चेन्नई के लिए ये ट्रेन अलॉट होने वाली है 10 नवंबर 2022 से, ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स का दावा है। बढ़ते हैं अपडेट की तरफ, जो कि senior citizen कंसेशन की तरफ से निकल कर आ रहा है। 2020 से बंद है, कोरोना के टाइम से बंद है। सभी लोग को फिक्र थी, बीच बीच में आवाज़ उठती रही है कि senior citizen discount फिर से चालू किया जाए। एक बार फिर से ये आवाज़ उठने लगी है कि senior citizen discount को फिर से चालू किया जाए। ऐसे में बहुत लोग सवाल कर रहे हैं कि कब से चालू किया जाएगा, कुछ इंडियन रेलवे क्लियर जवाब नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर फिर एक अपडेट निकल कर आ रहा है मीडिया रिपोर्ट्स की अगर हम बात करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो उसका लिंक आप जाकर चेक कर सकते हैं। लेटेस्ट बिल्कुल न्यूज़ है। एक बार फिर से 70 साल के ऊपर विचार हो रहा है, यानी कि 70 साल से ऊपर वालों को ही senior citizen discount मिलेगा। इसके ऊपर एक बार फिर से इंडियन रेलवे विचार कर रही है, लेकिन इसके ऊपर फाइनल मोहर नहीं लगाई गई है। फाइनल मोहर तभी लगेगी जब ये स्टार्ट होगा। हो सकता है कि पहले की तरह 60 साल से ऊपर वालों के लिए फिर से स्टार्ट कर दी जाए, लेकिन इसके ऊपर विचार चल रहा है, विचार विमर्श चल रहा है, अभी फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया है। दोस्तों, कोई भी डिसीजन आता है सबसे पहले मैं आप तक पहुंचा दूंगा। उसके लिए वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आए सबसे पहले वो आप तक पहुंच सके। Thank you so much for watching.